Very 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 good morning. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत बढ़िया हैं और आपके ग्रुप वन के एग्जामिनेशंस बहुत अच्छे गए हैं। डिस्कस करने आए हैं साहब आप सभी के साथ CA INTER GST MAY 23 examination का paper SUGGESTED ANSWERS before ICAI एक बार फिर हम लॉन्च कर चुके हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, free of cost PDF available है, आपको कुछ नहीं करना है, लिंक पर क्लिक करना है और जाकर डाउनलोड करना है। हमेशा की तरह SUGGESTED ANSWERS साहब आ चुके हैं एग्जामिनेशन के जस्ट नेक्स्ट डे हम रिलीज कर देते हैं और इस बार भी हमने वही किया और साथ ही लेक्चर लेकर भी अवेलेबल हूं आप सभी के साथ, जहां पर डिस्कस करेंगे प्रोविजंस को और देखेंगे कि साहब पेपर कैसा था। मैंने पूरा पेपर चेक करा साहब, अगर मेरी मानो तो पेपर बिल्कुल रद्दी था। कैसा पेपर था? रद्दी पेपर था। बीकॉम लेवल का पेपर था, चार्टर्ड अकाउंटेंसी वाली फील मेरे को आई नहीं। ये बीकॉम लेवल का पेपर इन्होंने दे दिया साहब, अब क्या करें। एक क्वेश्चन 49(8 को ये ऑलरेडी दो बार या तीन बार पूछ चुके हैं और उसके बाद फिर से इन्होंने पूछ लिया। मुझे समझ नहीं आ रहा कि सेक्शन 49 सब सेक्शन 8 के साथ ऐसा कौन सा रिश्ता जुड़ा हुआ है कि साहब उसी एक क्वेश्चन को ये पर्टिकुलरली पूछते चले जाते हैं। खैर देखते हैं साहब और समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन हाँ, एक बात बोलना चाहूंगा कि एग्जाम से एक दिन पहले जो हमने एग्जाम प्रैक्टिस सेशन लिया था दोस्त, मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था क्योंकि बहुत टाइम बाद जाकर ये ईपीएस मैंने कंडक्ट किया था, लेकिन हमेशा की तरह जैसे पहले हुआ करता था एग्जाम प्रैक्टिस सेशंस के अंदर, वही इस बार भी हुआ। जो अमेंडमेंट्स रिवाइज करवाए थे, जो क्वेश्चंस मैंने ईपीएस के लिए ड्राफ्ट करे थे और उनके अंदर जो अमेंडमेंट्स मैंने इनकॉर्पोरेट किए थे, as it is as it is उसे पेपर के अंदर पूछा गया। तो जितने भी स्टूडेंट्स ने वो एग्जाम प्रैक्टिस सेशन लिया था एक दिन पहले, एग्जामिनेशन के एक दिन पहले आए थे हम लाइव, उनके तो भैया पौ बारह हो गए। क्या हो गए? पौ बारह। क्योंकि एज it is अगले दिन आपको अगर वो चीज एग्जामिनेशन पेपर में देखने मिलती है तो मैं जानता हूं कि कितनी खुशी होती है जब हम कोई क्वेश्चन एक दिन पहले ही देख कर आए हों, कोई अमेंडमेंट का एडजस्टमेंट एक दिन पहले ही समझ कर आए हों कि इसे एग्जाम के अंदर किस तरह से ट्रीट करना है, और वही अगर एग्जाम के अंदर आ जाए तो भाई फिर तो क्या ही कहना। तो देखो साहब, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने आराम से डिस्कस करेंगे, एक एक प्रोविजन को अच्छे से समझेंगे कि इसको कैसे यहां पर एडजस्ट करना है सॉल्यूशन के अंदर। जीनो एंटरप्राइजेस अ पार्टनरशिप फर्म, हमेशा की तरह। अच्छा सर, SUGGESTED ANSWER कहाँ है? ये रहे भैया जी आपके प्यारे SUGGESTED ANSWERS। तो SUGGESTED ANSWERS CA INTER GST MAY 23 examinations के लिए ऑलरेडी साहब हम लेकर आ चुके हैं। क्या करना है साहब? नीचे चलना है। चलो साहब नीचे चलते हैं और देखते हैं कि कैसे इस बार के SUGGESTED ANSWERS होने वाले हैं। चलो साहब चलो, ये देखिए साहब, CA INTER GST Regular Batch नवंबर 23 वाले बच्चों के लिए फुली अमेंडेड चालू होने वाला है बहुत ही जल्द। तो अगर आपको ये बैच अवेल करना है तो व्हाट्सएप पे डिटेल्स दे रखी हैं साहब, व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, जाइए और अभी मैसेज डालिए, हमारी टीम आपको पूरी डिटेल्स प्रोवाइड कर देंगी बैच से रिलेटेड।
ये रहा आपके पास में क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है देखते हैं साहब। क्वेश्चन नंबर फाइव बोल रहा है जीनो लिमिटेड। मैंने आपको क्या सिखाया था मुझे बताओ। मैंने आपको ये सिखाया था कि साहब कभी भी अगर ऐसा हो कि आपके पास में कोई भी क्वेश्चन नंबर फाइव या क्वेश्चन नंबर सिक्स में प्रैक्टिकल सिचुएशन क्रिएट हो, प्रैक्टिकल क्वेश्चन मतलब होता है जहां पर आपसे वो कुछ कैलकुलेशंस करवाता है। जनरली जो क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट होता है वो हमारे पास में थियोरेटिकल क्वेश्चन होता है, लेकिन जो क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारे पास होता है वो प्रैक्टिकल ओरिएंटेड होता है, यानी वहां पर हमको कुछ ना कुछ कैलकुलेशन करके या तो net GST liability, minimum net GST liability calculate करनी होती है, या इनपुट टैक्स क्रेडिट या आरसीएम या एग्जम्पशन को मिक्स करके वो हमसे कुछ तो ग्रॉस वैल्यू कैलकुलेट करवाता है। Question number five, question number six के अंदर तो मैंने आपको ईपीएस में भी बताया था कि कभी भी इस तरीके का प्रैक्टिकल क्वेश्चन आए सबसे पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले साहब आपको जो चीज करनी है वो ये करनी है कि रजिस्टर्ड पर्सन कौन है और वो किस स्टेटस से बिलोंग करता है। Is it a proprietor, is it a partnership firm, is it a body corporate, वो हमेशा लिख लो। उसके बाद उसका प्लेस ऑफ बिजनेस लिख लो, क्योंकि इससे आपको इंट्रा इंटर निकालने में बहुत ही आसानी होगी। और उसके बाद में उसका टैक्स पीरियड लिख लो, क्योंकि ये तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। टैक्स पीरियड लिखना मेरी नजर में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं my dear friends, क्योंकि आपके एडजस्टमेंट्स जो होंगे टाइम ऑफ सप्लाई को लेकर और उस टैक्स पीरियड में पर्टिकुलरली कौन-कौन से ट्रांजैक्शंस प्रिवेल कर रहे हैं वो डिपेंड करेगा इसी के ऊपर। तो अगर आप यही भूल गए कि क्वेश्चन में किस टैक्स पीरियड की बात हो रही है तो आप 99% क्वेश्चन के अंदर गलती करके आएंगे। इसलिए ये तीन चीजें क्वेश्चन शुरू होते ही आपको अपने एग्जामिनेशन के जो आपको आंसर शीट मिलेगी एग्जामिनेशन पेपर के अंदर, वो आंसर शीट आपको क्या करनी है, उसके अंदर क्वेश्चन नंबर डाल के सबसे पहले ये तीन चीजें लिख लेनी है। चलो साहब क्या बोल रहा है, वापस आएंगे किसके ऊपर, हमारे जो <clears throat> एग्जामिनेशन पेपर है उस पर आएंगे। ये रहा साहब आपका एग्जामिनेशन पेपर, ठीक है, हाँ जी सर ठीक है। क्या बोल रहा है, बोल रहा है Gino enterprises, a partnership firm is a regular taxable person registered in Guwahati Assam. कहां पर रजिस्टर्ड है साहब, आसाम में रजिस्टर्ड है जीनो एंटरप्राइजेस। और स्टेटस क्या बता दिया इसका, स्टेटस बता दिया सर इसका जीनो एंटरप्राइजेस का पार्टनरशिप फर्म, ठीक है, समझ में आ गया। And is engaged in supply of air conditioner, और किसमें एंगेज्ड है, in the supply of air conditioner, यानी कि एयर कंडीशनर्स की सप्लाई में ये एंगेज्ड है। साथ ही साथ ही उसकी एसेसरीज भी बेचता है, साथ ही साथ रिपेयरिंग सर्विसेज भी देता है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Details of their various activities for the month of October 2022। October 2022 की बात करें तो कुछ डिटेल्स मेरे को दे रखी हैं। तो देखो सबसे पहले क्या हुआ, जीनो एंटरप्राइजेस हो गया, स्टेटस उसका पार्टनरशिप फर्म हो गया, रजिस्टर्ड वो आसाम में हो गया, और तीसरी चीज आपका जो लास्ट टैक्सेबल पीरियड जिसे मैं कहूंगा वो कौन सा हो गया, टैक्स पीरियड या टैक्सेबल पीरियड आपका हो गया अक्टूबर 22। पहला ट्रांजैक्शन आप सभी के सामने आ रहा है intra state supply of air conditioners. क्या आ रहा है, intra state supply of air conditioners. तो मुझे पता है साहब इंट्रा स्टेट है, एयर कंडीशनर्स बेच रहा हूं to customers in Assam, freight is separately charged in invoice for delivery of goods at customers door step. दोस्त एक बात बताओ, अगर कोई चीज देखो कंपोजिट सप्लाई की डेफिनेशन ही यही थी। जब मैं इस तरीके से कहता हूं ना कि फ्रेट अलग से चार्ज किया, तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया in the ordinary course of business In the ordinary course of business naturally bundled supplies, यानी कि जिन्हें आपस में बंडल किया जा रहा है, जिनकी भले ही प्राइस अलग-अलग दिखाई जा रही हो, लेकिन वो एक दूसरे के क्या हैं, पूरक हैं। पूरक यानी कि एक है प्रिंसिपल सप्लाई और दूसरा है, एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। एक है प्रिंसिपल सप्लाई तो दूसरा है उसके एंसिलरी सप्लाई, तो वो एंसिलरी सप्लाई जो है साहब उसका ट्रीटमेंट प्रिंसिपल सप्लाई की तरह ही किया जाएगा। कहां लिखा है? Section 8 of the CGST act. Value of goods आपको दे रखी है 4 लाख रुपए और होम डिलीवरी के चार्जेस यानी फ्रेट के चार्जेस आपको दे रखे हैं 1 लाख रुपीज। सभी जने मुझे ईमानदारी से बताएंगे, जितने भी जने इस वक्त हमारे साथ लाइव हैं, कि साहब आप इसका क्या ट्रीटमेंट करके आए हैं एग्जाम के अंदर। इसका ट्रीटमेंट है साहब कंपोजिट सप्लाई का सीधा सीधा सा ट्रीटमेंट है sir, I charge GST rate as per different rate because of mentioned separately. Ved Prakash ji अगर सेपरेटली लिखा हुआ है और सेपरेटली ही ट्रीट कर देंगे तो फिर कंपोजिट सप्लाई का मतलब ही क्या निकलेगा आप बताइए। फिर कंपोजिट सप्लाई का कॉन्सेप्ट लगेगा ही नहीं, क्योंकि एक बात ध्यान रखना, मिक्स्ड सप्लाई और कंपोजिट सप्लाई में यही डिफरेंस होता है कि मिक्स्ड सप्लाई के अंदर वो सिंगल प्राइस चार्ज करता है। जहां पर भी आपको दिखाई दे कि साहब आर्टिफिशियल बंडलिंग हो रही है, किस तरीके की बंडलिंग हो रही है, आर्टिफिशियल बंडलिंग हो रही है फिक्स्ड प्राइस के ऊपर, एक सिंगल प्राइस के ऊपर, तो वो मिक्स्ड सप्लाई बनेगा। लेकिन अगर सेपरेटली ही चार्ज किया है और वो नेचुरली बंडल्ड है, it is naturally bundled supply, क्योंकि आप सोच के देखो कि कस्टमर अलग से क्या होम डिलीवरी की सर्विस लेगा? नहीं, होम डिलीवरी की service in this industry by default दी जाती है, बाय डिफॉल्ट दी जाती है। जैसे अगर मैं एयर कंडीशनर खरीदता हूं तो एयर कंडीशनर जिस शॉप से मैंने खरीदा है वो शॉप वाला उसे टेम्पो में रखवा कर मेरे घर भिजवाएगा, ये उसका काम है क्योंकि मैंने उससे एयर कंडीशनर खरीदा है। तो in the industry of, uh, selling of air conditioners it is natural course, मतलब वो उनके लिए, उस इंडस्ट्री के लिए पर्टिकुलरली वो in the nature of course है, मतलब धंधे के अंदर ये चीज़ उनको करनी करनी होती है कि जनरली अगर आप किसी भी शॉप पे जाते हैं और एयर कंडीशनर खरीदते हैं तो वो सारा सामान आपके घर तक भिजवाता है बाकायदा। एक वहां पर जो इंस्टॉलेशन का पर्सन है, जो बंदा है, वो आके बाकायदा आपके घर पे आपके ऑफिस में उसे इंस्टॉल करके भी जाता है। और ये सारे के सारे जो इंस्टॉलेशन चार्जेस होते हैं या जो, अ, उसको घर तक भेजने के चार्जेस होते हैं, ये सारे के सारे चार्जेस वो उसकी कॉस्ट में ही ले लेता है, वो अलग से आपसे चार्ज नहीं करता। तो इसलिए यहाँ पर बोल रहा है कि भले ही बिल में उसने अलग से लगा दिए हों, ट्रीटमेंट किस तरीके से होगा, ट्रीटमेंट प्रिंसिपल सप्लाई की तरह ही होकर चलेगा। आई होप आपको ये पॉइंट भी समझ में आ गया होगा। Sir how much marks will deduct? अब यार दोस्त ये तो देखो हमारा प्यारा ICAI है, कुछ नहीं कह सकते, इसलिए मैं कभी भी मार्क्स पे कमेंट नहीं करता हूं कितना काटेंगे कितना नहीं काटेंगे। फिलहाल के लिए मैंने आपको बता दिया 5 लाख का हिसाब यहां पर होता है। तो फटाफट से चेक कर लें एक बार। हाँ जी सर चेक कर लेते हैं। तो देखिए साहब कुछ इस तरीके से ही मैंने यहाँ पर किया है। Intra state outward supply of AC 5 lakh पे 6%, क्योंकि नीचे 6% का रेट दे रखा होगा, तो 6% के हिसाब से अगर मैं कैलकुलेट करूंगा तो 6% के हिसाब से 30,000 और 30,000 आपका यहाँ पर टैक्स बन के चलेगा। कोई दिक्कत नहीं सर, यहाँ तक कोई दिक्कत की बात नहीं है। वर्किंग नोट नंबर 1 के अंदर मैंने डिटेल के अंदर देखो नीचे समझा भी दिया आप लोगों के लिए, मैंने नीचे वर्किंग नोट्स भी बना दिए। तो ये PDF अगर आपको चाहिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जाकर आप इस PDF को डाउनलोड करके चल सकते हैं। अरे बोलो हाँ के ना।
हाँ जी सर ऊपर चले। हाँ जी सर वापस से ऊपर आ जाइए आप। लो भैया आ गए ऊपर। अब आ जाओ साहब किसके ऊपर, फिर से क्वेश्चन पेपर के ऊपर। मेनली तो हमें क्वेश्चन पेपर डिस्कस करना है, आंसर तो हम वैसे भी देख ही लेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया बीकॉम लेवल का पेपर है, मुझे मजा नहीं आया। साहब आप चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बना रहे हो, ठीक है, आप एक वैल्यू क्रिएट कर रहे हो, आप एक ऐसा बंदा निकाल रहे हो जो इस इंडिया की इकोनॉमी को बदलने वाला है। आप समझ रहे हो मेरी बात को? तो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स जो है साहब वो इस लेवल पे पहुंच जाने चाहिए, इतना टफेस्ट एग्जामिनेशन होना चाहिए कि एक बार के लिए तो साहब यूपीएससी वाले भी कांप जाए, आईआईएम और आईआईटी वाले भी कांप जाए। समझ रहे हो? उनको भी लगना चाहिए साहब कि नहीं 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 नहीं, नहीं साहब, टफेस्ट एग्जामिनेशन तो CA ही है। और अगर आप इस तरीके के क्वेश्चंस देंगे तो साहब मजा नहीं आएगा फिर। ये तो बिल्कुल लेबर क्लास क्वेश्चन हो गया, ये बीकॉम लेवल का पेपर हो गया। इसमें मुझे कोई खास मजा नहीं आया, कोई खास केस स्टडी देखने को नहीं मिली, कोई खास थॉट प्रोवोकिंग कि साहब अच्छा ये ऐसा होगा, ऐसा कुछ मुझे देखने को यहां पर नहीं मिल रहा है। ठीक है साहब आगे चलें। हाँ जी सर आगे चलते हैं। Intra state supply of repairing services, अगला पॉइंट। अब देखो साहब इसने स्टार्टिंग में ही बताया था कि एयर कंडीशनर भी बेचता है, उसकी एसेसरीज भी बेचता है और उससे रिलेटेड सर्विसेज भी देता है। कैसी? रिपेयरिंग सर्विसेज। तो इंट्रा स्टेट सप्लाई करिए साहब repairing services wherein apart from charging service charge, यानी सर्विस चार्ज तो उसने लिया ही लिया, cost of parts spares provided to customers is also charged. यानी कि अगर रिपेयर के टाइम पर कोई पार्ट बदलना पड़ा, कोई छोटा मोटा पार्ट अगर रिपेयर के टाइम पर बदलना पड़ा तो उसको भी उसने सेपरेटली चार्ज किया है। And consideration for the same is separately mentioned, और उसके लिए जो कंसिडरेशन चार्ज किया वो सेपरेटली मेंशन किया। सर ऐसा कैसे? ऐसा ऐसे मेरे दोस्त कि आप ये समझो कि अगर कोई इनवॉइस है, अगर कोई इनवॉइस बनाई, देखो मैं आपको समझाता हूँ कि ये इनवॉइस मैं बना रहा हूँ, invoice I N V O I C E invoice. अब इस इनवॉइस में क्या होगा कि जैसे यहां पर होंगे साहब पर्टिकुलर्स कि साहब आपने क्या दिया, और यहां पर होगी क्वांटिटी और यहां पर होगी उसकी प्राइस। तो अगर मैं यहां लिखूंगा कि साहब रिपेयरिंग सर्विस ऑफ लैपटॉप, यहां पर लैपटॉप नहीं एयर कंडीशनर है। लैपटॉप मेरे मुंह से क्यों निकला साहब? क्योंकि हमने हमारी बुक के अंदर ये एज इट इज, मैंने बोला ना, आप देखो आपने बैच अवेल नहीं करा कोई बात नहीं, आप बुक ले लेते, बुक के अंदर ये पूरा का पूरा इलस्ट्रेशन एयर कंडीशनर वाला मैंने बना के डाल रखा है, और ये एज इट इज आपके कहाँ आ गया, एग्जामिनेशन पेपर में आ गया। ये एयर कंडीशनर वाला example, composite supply mixed supply वाला एग्जाम्पल भी मैंने बुक में डाल रखा है। उसके अलावा ये जो रिपेयरिंग सर्विस वाला है ये एग्जाम्पल भी मैंने बुक में डाल रखा है। सारे के सारे आपको मेरी बुक में मिल जाएंगे साहब। और ये कोइंसिडेंस होता है कि साहब इंस्टीट्यूट इस तरीके से पूछ लेता है जो आपको मेरी बुक में मिल जाता है। अब आप कहोगे साहब ये तो बुक में तो सबकी बुक में होता है, दोस्त एग्जैक्ट इलस्ट्रेशन नहीं मिलेगा आपको। ये एग्जैक्ट इलस्ट्रेशन एयर कंडीशनर वाला मेरी बुक में दे रखा है, ये एग्जैक्ट इलस्ट्रेशन रिपेयरिंग सर्विस वाला मेरी बुक में दे रखा है, तो एग्जैक्ट कभी भी नहीं मिलेगा। वो फर्क है दूसरी बुक्स में और मेरी बुक्स में। R E P A I R I N G repairing सर्विसेज, ठीक है। तो ये रिपेयरिंग सर्विसेज डैश कर देगा, क्वांटिटी होती नहीं है, और यहाँ पर प्राइस बता देगा। फॉर एग्जांपल साहब ये लो, ये हजार रुपए रिपेयरिंग के हो गए। लेकिन अगर कोई पार्ट चेंज हुआ है तो वो पार्ट का पर्टिकुलरली नाम लिखेगा। पार्ट्स के अंदर जैसे ये तीन पार्ट चेंज हुए हैं, उसकी क्वांटिटी बताएगा साहब कि मैंने एक की क्वांटिटी इन तीनों पार्ट्स की चेंज करी है, रिपेयर करते वक्त तीन पार्ट चेंज हुए हैं, ये पचास रुपये का पार्ट था, ये सौ रुपये का पार्ट था, ये एक सौ पच्चीस रुपये का पार्ट था। और इस तरीके से उसने सेपरेटली मेंशन किया एग्जामिनेशन मतलब इनवॉइस के अंदर। कैसे मेंशन करा? सेपरेटली मेंशन करा। वही बात वो बोल रहा है, वही बात वो बोल रहा है। ये देखो कि separately charged in the invoice. अब उसको दिखा दिया value of services component of invoices, यानी कि साहब टोटल सर्विस तीन लाख की थी और जो पार्ट्स की वैल्यू थी वो पचास हजार की थी। मुझे सभी जने बताएंगे, ईमानदारी से बताएंगे साहब, what is the definition of principal supply. Principal supply अगर मैं आपको बोलूं एक लाइन में समझाने के लिए, मेरे को नहीं चाहिए साहब की लॉ में क्या डेफिनेशन लिखी हुई है, क्रक्स चाहिए मेरे को एक लाइन में प्रिंसिपल सप्लाई का क्रक्स चाहिए। तो साहब एक लाइन में प्रिंसिपल सप्लाई का क्रक्स आपको मिलता है मेरी बुक में, और जब मैं पढ़ाता हूं Regular Batch या फास्ट ट्रैक बैच, गला दर्द हो जाता है बोल बोल के दोस्त। Service for which principal supply मतलब supply for which the recipient approaches the supplier. क्या बोला मैंने? सप्लाई फॉर विच, मैं लिख के देता हूं आपको, प्रिंसिपल सप्लाई, प्रिंसिपल सप्लाई का कोई दूसरा मतलब नहीं है। अगर क्रक्स मेरे से पूछोगे तो सिंपल सा है कि supply for which the recipient, the recipient approaches, क्या लिखा? The recipient approaches, recipient approach करता है, supply for which the recipient approaches the supplier, मतलब कि उस सप्लाई के लिए जिस सप्लाई के लिए रेसिपिएंट अप्रोच कर रहा है सप्लायर को, रेसिपिएंट क्या कर रहा है? अप्रोच कर रहा है सप्लायर को। एक सेकेंड साहब वापस से रीस्टार्ट कर लेते हैं। अब रेसिपिएंट अप्रोच कर रहा है सप्लायर को, मुझे बताइए कि ये ट्रांजैक्शन नंबर सेकंड जो इस बुक में दे रखा है, इस क्वेश्चन पेपर में दे रखा है, रेसिपिएंट ने सप्लायर को क्यों अप्रोच किया? बताओ मेरे को, रेसिपिएंट ने सप्लायर को क्यों अप्रोच किया? सर रेसिपिएंट ने सप्लायर को अप्रोच किया रिपेयरिंग सर्विसेज लेने के लिए। आसान कर देते हैं, supply for which the recipient approaches the supplier, यानी कि रेसिपिएंट ने सप्लायर को जिस सप्लाई के लिए अप्रोच किया, क्या लेने के लिए अप्रोच करा मुझे बताओ? क्या उसने पार्ट्स बदलवाने थे? अप्रोचेस, क्या उसने पार्ट्स बदलवाने थे? द आंसर इज नो, उसने पार्ट्स नहीं बदलवाने थे, उसने रिपेयरिंग सर्विस लेनी थी। तो जितने भी कस्टमर थे, जो कस्टमर किसके पास आए? जीनो एंटरप्राइजेस के पास आए, जितने भी कस्टमर जीनो एंटरप्राइजेस के पास आए वो क्या लेने आए? सर वो तो लेने आए थे रिपेयरिंग की सर्विस। अब रिपेयर करते वक्त अगर कोई पार्ट बदलना पड़ गया तो वो क्या कहलाएगा? सर वो कहलाएगा एंसिलरी सप्लाई।
क्योंकि जिस कारण से मैं आया हूं वो कारण प्रिंसिपल सप्लाई बनेगा। तो मेरे समझदार बच्चों, बुक में तो दे रखा था मैंने ये एज इट इज एग्जांपल बनाकर कि साहब 3 लाख रुपए आपकी बनेगी प्रिंसिपल सप्लाई और 50,000 बनेगी एंसिलरी सप्लाई, और एंसिलरी सप्लाई का ट्रीटमेंट होता है प्रिंसिपल सप्लाई की तरह, सेक्शन 8 में दे रखा है। एंसिलरी सप्लाई का ट्रीटमेंट होता है प्रिंसिपल सप्लाई की तरह। ये बनेगा आपके पास में कंपोजिट सप्लाई। क्या बनेगा? कंपोजिट सप्लाई बनेगा। और कंपोजिट सप्लाई बनाकर आपको क्या करना है, पूरे 3.5 लाख पर वही रेट लगाना है जो रेट लगेगा सर्विस के लिए। अरे बोलो हाँ के ना, फटाफट बताइए साहब, जो रेट लगेगा सर्विस के लिए। आई होप आप भी एग्जाम में ऐसा ही करके आए होंगे। फटाफट से बताएंगे साहब चैट बॉक्स के अंदर कि आपने यही ट्रीटमेंट करा कि कोई और ट्रीटमेंट करा। चलें SUGGESTED ANSWERS पर। हाँ जी सर, फटाफट से SUGGESTED ANSWER चेक कर लेते हैं कि किस तरह से इसका आंसर निकलने वाला है। तो इसका आंसर निकलने वाला है साहब, intra state outward supply of repairing services 3.5 lakh पर 9% और 9%, जैसा कि मैंने बोला कि यहाँ पर सर्विस का रेट लगकर चलेगा इकतीस पाँच सौ, इकतीस पाँच सौ, थर्टी वन फाइव हंड्रेड और थर्टी वन फाइव हंड्रेड आपके पास में बनने वाला है सीजीएसटी और एसजीएसटी। कोई दिक्कत नहीं सर, ये मामला भी समझ में आ गया। और जो बात मैंने बोली थी वो डिटेल में मैंने नीचे वर्किंग नोट में आपको दे ही दी कि in GST principal supply is the supply for which the recipient approaches the supplier, since the customer approaches for availing the repairing service, the same will become the principal supply and parts repaired along with is an ancillary supply of the principal supply. बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, कोई दिक्कत नहीं थी और कोई गलती भी आपको यहां पर नहीं करनी थी। आगे चले, हाँ जी सर आगे चलते हैं। अब बताओ आप कहाँ, ये आपको लग रहा है साहब कोई लेवल है कंपोजिट सप्लाई के ऊपर? अब कंपोजिट 5 साल हो गए साहब जीएसटी आए हुए हैं और ये अभी तक कंपोजिट सप्लाई टेस्ट कर रहे हैं। बताओ साहब अगला ट्रीटमेंट, अगला ट्रीटमेंट बोल लो, अगला एडजस्टमेंट बोल लो, अगला पॉइंट बोल लो। In order to enhance their sales and to clear the stock of old models, ये लाइन पढ़ते ही समझ में आ जाना चाहिए कि अब ये क्या करने वाला है। ये ओल्ड स्टॉक निकाल रहा है, ये डिस्काउंट देगा। तो अगर ये ओल्ड स्टॉक निकाल रहा है और डिस्काउंट देगा तो ये क्या करेगा? If a customer purchase an air conditioner along with stabiliser, अगर कस्टमर क्या करता है, एयर कंडीशनर खरीदता है स्टेबलाइजर के साथ, मेरे को बताओ जब आप कभी भी एसी खरीद, खरीदते हो तो क्या स्टेबलाइजर उसके साथ फ्री आता है? द आंसर इज नो दोस्त। स्टेबलाइजर की अपनी अच्छी खासी कॉस्ट होती है, एसी की अपनी होती है, कॉपर वायर जो आता है उसकी अपनी अच्छी खासी कॉस्ट होती है। डिपेंड करता है कि आप एयर कंडीशनर जो अपना फिट करवा रहे हो वो कहाँ करवा रहे हो और उसका जो मेन प्लग है वो कहाँ रहेगा। तो कॉपर वायर डलता है, उसकी लेंथ होती है, तो इन सबकी कॉस्ट अलग अलग होती है। बहुत डिटेल में पूरा एयर कंडीशनर वाला example as it is book में समझाया हुआ है मैंने। प्रिंसिपल सप्लाई और कंपोजिट सप्लाई का कंबाइंड एनालिसिस करके पॉइंट टू बी नोटेड बना के पूरा बुक में दे रखा है। तो वही यहां पर हुआ, इन्होंने क्या करा साहब कि एयर कंडीशनर और स्टेबलाइजर का क्या कर दिया, कॉम्बो कर दिया।
और बोल दिया साहब कि जो अलग अलग बाईस हज़ार और आठ हज़ार का होगा, टोटल तीस हज़ार का हुआ करता था, हम अब उसको Combo ऑफर के अंदर बीस हज़ार रुपये दे रहे हैं। अब आप खुद सोच के देखो कि अगर मैं उसको बीस हज़ार रुपये दे रहा हूं तो ये देखकर आपको क्या याद आ रहा है? मिक्स्ड सप्लाई याद आ रहा है, क्योंकि सर आर्टिफिशियल बंडलिंग हो रही है और आर्टिफिशियल बंडलिंग सिंगल प्राइस पर हो रही है, तो डेफिनेटली यहां पर मिक्स्ड सप्लाई का कॉन्सेप्ट हो जाएगा और इसका ट्रीटमेंट आपको मिक्स्ड सप्लाई की तरह करना पड़ेगा। सेक्शन नंबर एट लगाना पड़ेगा, highest rate of tax, the item which attract the highest rate of tax यहां पर आपको अप्लाई करके चलना पड़ेगा। I know this concept but I was thinking it is written it separately then it's not composite supply और mix supply because charges different rates in all different points. Ved Prakash ji यही तो बात है, यही तो बात है, यही तो, इसलिए तो कंफ्यूज करने के लिए उसको इस तरीके से बनाया जाता है। लेकिन मैंने बोला ना, अगर आपने रेगुलर क्लास वगैरह अटेंड करी है तो बहुत डिटेल में, और अगर बुक भी अगर आपके पास मेरी होती तो ये चीज़ बहुत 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 अलग तरीके से मैंने वहाँ पर मेंशन कर रखी है। इसलिए मेरी बुक के अंदर मैं क्या करता हूँ, point to be noted, point to be noted, point to be noted. Her concept के बाद जहां मुझे लगता है कि कोई कैच है, एग्जाम में आएगा, बच्चा गलती करेगा, उसे मैं अलग से मार्क कर देता हूँ, एक अलग से ब्लॉक बना के डाल देता हूँ कि दोस्त इस चीज़ का ध्यान रखना, इस कॉन्सेप्ट के अंदर ये चीज़ गलती करने वाली है। तो रिवीजन करते वक्त क्या होता है, वो सारे पॉइंट टू बी नोटेड जब बच्चा देखता है तो उसको लगता है कि हाँ यार ये चीज़ छूट ना जाए, तो वो वाली बात हो जाती है। मेंशन Combo ऑफर, बिल्कुल साहब ये पॉइंट बिल्कुल सही करके आए हैं Ved Prakash ji, thank you so much. तो मुबारक हो साहब आपको, ये पॉइंट आपने सही कर दिया। अच्छा इसका देख लें फिर ट्रीटमेंट SUGGESTED ANSWERS के अंदर। हाँ जी सर, SUGGESTED ANSWERS के अंदर इसका ट्रीटमेंट देख लेते हैं। SUGGESTED ANSWERS के अंदर क्या दे रखा है, तो डेफिनेटली बीस हज़ार के ऊपर मैं किसका रेट लगा दूंगा, स्टेबलाइजर का रेट लगा दूंगा। बीस हज़ार है, दस पीस बेचे हैं तो बीस हज़ार इंटू दस इंटू अट्ठारह परसेंट छत्तीस हज़ार। और क्योंकि ये इंटर स्टेट बेचे हैं, क्योंकि ये कैसे बेचे हैं मैंने, इंटर स्टेट बेचे हैं, तो उस सिचुएशन के अंदर थर्टी सिक्स थाउजेंड का आपका आईजीएसटी यहाँ पर बन के तैयार हो जाएगा। बोलो कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये पॉइंट भी कवर हो गया। तो मेरे हिसाब से इसमें इतने ही ट्रांजेक्शन्स थे जो आउटवर्ड लाइबिलिटी से रिलेटेड थे। फिर भी एक बार देख लेते हैं, नीचे कोई दूसरा पॉइंट तो नहीं दे रखा है। अगला पॉइंट आ रहा है साहब आपके पास में, purchased business class air tickets. अब मुझे ईमानदारी से बताना, अगर आपने ईपीएस अटेंड करा था, एग्जाम प्रैक्टिस सेशन जो मैंने जस्ट एक दिन पहले लिया था दोस्त, उसके अंदर जो अमेंडमेंट मैंने कवर कराया था वह क्लियर कट बोला था कि एग्जम्पशन इकोनॉमी क्लास को है, एग्जम्पशन जो है अब वो इकोनॉमी क्लास को है। और मैंने पीछे का पूरा लॉजिक समझाते हुए ये बात बोली थी, और वहां पर मैंने बताया था कि क्योंकि लोग बिजनेस क्लास में ट्रेवल करके भी एग्जम्पशन ले रहे थे, इसलिए उन्होंने अमेंडमेंट लाकर क्या बोल दिया कि साहब अब जो एग्जम्पशन मिलेगी वो सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमी क्लास के रेस्पेक्ट में मिलेगी। और वही देखो इंस्टीट्यूट ने आपसे पूछ लिया, purchased business class air tickets for intra state travel from Guwahati airport Assam to Dibrugarh airport Assam. तो embarking from and terminating to north east state, जिसके अंदर आसाम भी आता है और बागडोगरा वेस्ट बंगाल भी आता है। क्लियर कट बताया था, एक दिन पहले बताया था, चिल्ला चिल्ला कर बताया था।
तो अब इतना सा भी अगर उस वक्त आपने पढ़ लिया होता और आपको याद रह जाता कि साहब इकोनॉमिक क्लास और बिजनेस क्लास में डिफरेंस होने वाला है, इकोनॉमिक क्लास के अंदर एग्जम्पशन मिलेगी लेकिन बिजनेस क्लास के अंदर अब एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, तो इस चालीस हज़ार के ऊपर क्या होने वाला है दोस्त, ढाई परसेंट से जीएसटी लगने वाला है। लेकिन क्योंकि दोस्त ये फॉरवर्ड चार्ज में लगता है तो यहाँ पर मुझे नहीं देना, ये तो मेरा इनपुट टैक्स क्रेडिट बन जाएगा। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में दे रखी है कि साहब सभी के सभी अमाउंट एक्सक्लूसिव ऑफ टैक्सेस हैं। पुराना आईटीसी पड़ा हुआ है फाइनेंशियल ईयर 21-22 का। अब मुझे बताओ यहाँ पर क्या लगेगा सर, यहाँ पर 16(4 का अमेंडमेंट लगेगा, ये भी अमेंडमेंट से ही पूछ लिया इन्होंने। यहाँ पर 16(4 का अमेंडमेंट लगेगा और 16(4 का अमेंडमेंट जो था वो था थर्टीथ ऑफ नवंबर। क्या था? थर्टीथ ऑफ नवंबर तक क्रेडिट ले सकते हो। आपका टैक्स पीरियड कौन सा चल रहा है सर? मेरा टैक्स पीरियड अक्टूबर 22 चल रहा है। अब अगर मुझे 21 और 22 के रेस्पेक्ट में क्रेडिट लेना है, क्या मैं ले सकता हूं? द आंसर इज येस, मैं ले सकता हूं, क्योंकि अक्टूबर 22 टैक्स पीरियड का रिटर्न मैं कब भरूंगा सर? वो मैं भरूंगा ट्वेंटीथ नवंबर को। ट्वेंटीथ नवंबर को थ्री बी जाएगा मेरा। तो क्या ट्वेंटीथ नवंबर थर्टीथ नवंबर से पहले आती है? The answer is yes, thirtieth November से पहले आती है। तो क्या मैं इस रिटर्न के अंदर 21 22 का मेरा जो आईटीसी छूट गया था, क्या वो मैं रीअवेल कर सकता हूं? द आंसर इज येस. तो यहां पर ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड यानी सीजीएसटी और एसजीएसटी का क्रेडिट मैं रीअवेल कर लूंगा, और जो मेरा आईजीएसटी का 80,000 छूट गया था वो भी मैं यहाँ पर रीअवेल कर लूंगा। कोई दिक्कत की बात आई होप यहां पर नहीं होगी। तो बिल्कुल सिंपल सी बात थी। उसके बाद में आपको रेट्स दे रखी है और रेट्स के बाद उसने वही हमेशा की तरह आपसे पूछा है कि साहब minimum CGST, SGST, IGST payable in cash by Gino enterprises for the month of October 22। ये आपको यहाँ पर बता के चलना है। मेरे हिसाब से तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, सिंपल सा क्वेश्चन है। आ जाओ फटाफट से इनपुट टैक्स क्रेडिट भी कैलकुलेट कर लेते हैं। आउटपुट लाइबिलिटी तो मैंने आपको बता ही दिया, और आउटपुट लाइबिलिटी में जो डिफरेंस है वो भी देख लेते हैं कि साहब क्या डिफरेंस आ रहा है। देखो साहब इधर कोई डिफरेंस आ रहा है क्या? मेरे हिसाब से तो कोई डिफरेंस दूर दूर तक आना नहीं चाहिए। ये रहा साहब आपके पास में आपका SGSTED ANSWERS. हमने ओपन करा SGSTED ANSWERS, ये क्वेश्चन पेपर वापस ओपन हो गया, कमाल कर रहा है भाई। हाँ अब आएंगे SGSTED ANSWERS, जो हमारी PDF है SGSTED ANSWERS की। आ जाओ साहब, ये आ गया साहब SGSTED ANSWERS का PDF, ठीक है। तो आपके पास में जो टोटल लाइबिलिटी है वो कितनी हो जाएगी दोस्त? इसको थोड़ा डार्क कर दें। हाँ जी सर, इसको डार्क कर दीजिए आप, ये थोड़ा लाइट लग रहा है। लो भाई डार्क कर देते हैं, इसमें आफत की बात क्या होगी। रेड कलर लेते हैं, शार्प रेड कलर लेते हैं एकदम, ठीक है। हम्म, हाँ जी सर ठीक है। ये रहा, ये रहा, ये ठीक है, यहाँ ये चलेगा सर, ये ले लो आप, चलो ले लिया साहब। चलो तो देखो sixty one five hundred, sixty one five hundred तो सीजीएसटी और एसजीएसटी की आउटपुट लाइबिलिटी हो गई, और 36,000 आपके पास में लाइबिलिटी हो गई किसकी, आईजीएसटी की। अब बात करेंगे इनपुट टैक्स क्रेडिट की, तो इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी मिलेगा क्योंकि आसाम के अंदर ही था, तो बिजनेस एयर टिकट पे जीएसटी लगेगा, हाँ लगेगा, one thousand rupees, one thousand rupees, और जो पुराना पड़ा था वो अवेल करना है twenty thousand rupees, twenty thousand rupees और एटी थाउजेंड रुपीज़। तो ये टोटल हो जाएगा क्रेडिट आपके पास में twenty one thousand rupees, twenty one thousand rupees और eighty thousand rupees. Yes sir, this adjustment also done correctly, perfect sir, my inward supply and all adjustment was correct but done mistake in two outward supply tax rates. कोई बात नहीं Ved, don't worry, I hope examiner समझेगा कि आप क्या बोलना चाहते हो और वो डेफिनेटली आपको देगा। लेकिन हाँ, मैं एक बात बोलता हूँ दोस्त, क्वेश्चन पूरा सही होना चाहिए, क्योंकि इंस्टीट्यूट क्या है कि फिर आप डिबेट नहीं कर सकते। ये मैंने खुद ने जब मैं CA कर रहा था तब मैंने एक्सपीरियंस किया, क्योंकि मैंने भी अपनी कॉपीज मंगा के देखी थी। तो ये चीज़ हमेशा होती ही है कि जब एक बार आप ये कहते हो ना, आप स्टेप वाइज मार्किंग, ये स्टेप वाइज मार्किंग का कॉन्सेप्ट क्या है, वो फिर कॉपी चेकर अपने हिसाब से लगाता है। वो कहेगा साहब अब स्टेप वाइज मार्किंग करनी है तो मैं मेरे हिसाब से ही दूंगा ना, इस स्टेप के मेरे हिसाब से एक नंबर ही होनी चाहिए। लेकिन अगर आपका पूरा आंसर सही है, एक एक डिजिट टू डिजिट आपने सही करा है, तो फिर वहां पर वो दिमाग नहीं लगा सकता, अब उसको पूरे मार्क्स ही देने पड़ेंगे, तो वहां पर फिर वो पूरे मार्क्स देता है। तो ये इंस्टीट्यूट का रूल है साहब कि आपकी किस्मत पे भी डिपेंड करता है। अगर अच्छे एग्जामिनर के पास चली गई तो ठीक, लेकिन अदरवाइज मैंने देखा है 99% केसेस के अंदर कि अगर गलती कर दी तो फिर वो छोड़ेगा नहीं, जहां कटना चाहिए एक, वो काटेगा तीन नंबर। ये आदत रहती है एग्जामिनर्स की जनरली। तो मैं ये बोलता हूं पूरा ठोक कराओ तो पूरा सही ठोक कराओ, ताकि पूरी मार्क्स मिल जाए एक बार में, क्योंकि गलती करोगे छोटी सी, नंबर काट लेगा ज्यादा। Set off and payment, step wise marking को लेकर बहुत दिक्कत है इंस्टीट्यूट के अंदर। सेट ऑफ एंड, मैं कहता हूं कि साहब मार्किंग सही कर दो, पेपर टफ बना दो। पेपर टफ बनाने से दिक्कत नहीं है दोस्त, क्योंकि मुझे पता है कि मैंने पढ़ाया इतने पावरफुल तरीके से है कि बच्चा टफेस्ट से टफेस्ट पेपर भी बहुत हल्के में सॉल्व करके आएगा, क्योंकि पढ़ाने में 120 घंटे लगा रहे हैं, 150 घंटे लगा रहे हैं, एक एक कॉन्सेप्ट के ऊपर चार चार इलस्ट्रेशन, चार चार केस स्टडीज करवा रहे हैं, तो उसके तो खून में उतर चुका है जीएसटी। जब मैं बच्चे के खून में जीएसटी डाल दूंगा तो फिर साहब उसके लिए तो वो तो हंसी मजाक का काम हो गया। वो दिन रात चलते उठते बैठते हर जगह उसको जीएसटी नजर आएगा, तो उसके लिए आसान है। पेपर आप कितना ही टफ बना दो, लेकिन वहां पर वो कचरा आउट हो जाएगा जो 20 घंटे में जीएसटी पढ़कर आया है, फास्ट ट्रैक, कैप्सूल, तो उनकी बारह बज जाएगी वहां पर, तो कचरा अपने आप साइड हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। Set off and payment, output liability, output liability क्या आ रही है? आउटपुट लाइबिलिटी हमने वहां लिख ली थी साहब sixty one five hundred, sixty one five hundred, thirty six thousand. Less करेंगे सबसे पहले। अब प्रपोज आपको पता है ऑर्डर क्या होने वाला है। सबसे पहले आईजीएसटी को यूटिलाइज करो पूरा का पूरा आईजीएसटी की क्रेडिट खत्म करने के लिए। उसके बाद अगर बच जाए तो in any order, in any proportion CGST और एसजीएसटी के लिए यूज कर लो। आईजीएसटी का क्रेडिट खत्म होने के बाद सीजीएसटी को सीजीएसटी के लिए यूज कर लो और एसजीएसटी को एसजीएसटी के लिए यूज कर लो। वही करा है दोस्त, थर्टी सिक्स थाउजेंड यूज कर लूंगा, एटी थाउजेंड में से थर्टी सिक्स थाउजेंड चला गया तो आपके हिसाब से two two four, forty four thousand का आधा इन एनी ऑर्डर, मैंने फिफ्टी फिफ्टी कर लिया यहाँ पर, तो twenty two thousand, twenty two thousand, तो बचा thirty nine five hundred, thirty nine five hundred. उसके बाद में जो पेबल था मेरे पास सीजीएसटी का क्रेडिट अवेलेबल था ट्वेंटी वन थाउजेंड यूज कर लिया तो यहाँ एटीन फाइव हंड्रेड आ गया, यहाँ पर भी ट्वेंटी वन थाउजेंड यूज कर लिया तो एटीन फाइव हंड्रेड आ गया। यानी मिनिमम जीएसटी पेबल जो है वो सीजीएसटी और एसजीएसटी आपके पास में एटीन फाइव हंड्रेड और एटीन फाइव हंड्रेड आता है। और प्लस मैंने आपको यहाँ पर ये लिंक भी दे दिया है, इस लिंक के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो लेक्चर ओपन हो जाएगा, जिस लेक्चर के अंदर मैंने अमेंडमेंट डिस्कस करे थे एग्जाम से एक दिन पहले, और वही अमेंडमेंट इस क्वेश्चन के अंदर आपको एग्जामिनेशन पेपर में देखने मिलते हैं। अरे बोलो हाँ क्या ना? हाँ जी सर, बिल्कुल सही कह रहे हो और मजा आ गया साहब, बहुत बढ़िया आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर जो भी एडजस्टमेंट थे मैंने सारे के सारे आपको कवर करा दिए। अब बात होगी किसकी? अब बात होगी अगले सवाल की। तो साहब अगला सवाल देखें। हाँ जी सर, अगला सवाल बता दो आप। अगला सवाल है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का point number A. Mister Jayesh, a registered supplier of Mumbai, received the following amounts in respect of various activities undertaken by him during the month of October 22. तो अक्टूबर 22 मंथ के अंदर साहब यहाँ पर कुछ तो मिस्टर जयेश ने करा है। अगेन मैं वही बात बोलूंगा कि मिस्टर जयेश रजिस्टर्ड है, कहाँ रजिस्टर्ड है और टैक्स पीरियड क्या चल रहा है। तो रजिस्टर्ड पर्सन कौन हो गया? मिस्टर जयेश। हाँ जी सर, ठीक है। कहाँ रजिस्टर्ड है साहब? प्लेस ऑफ बिजनेस मुंबई। और टैक्स पीरियड क्या है? अक्टूबर 22। ये तीनों चीजें आपको नोट कर लेनी है बहुत अच्छे से। उसके बाद पहला एडजस्टमेंट यहां पर आ रहा है, वो बोल रहा है commission received as recovery agent. दोस्त रिकवरी एजेंट देखते ही आपको क्या हो जाना चाहिए? दिमाग की बत्ती ओपन हो जानी चाहिए और एकदम सीधा कौन सा चैप्टर दिमाग में ओपन हो जाना चाहिए? RCM supply. Ved Prakash, very very good, very good. मैंने कहा ना ऐसे स्टूडेंट चाहिए मेरे को कि साहब देखते ही पूछने की जरूरत नहीं है, उसके बाद उसके बाद पूछने की जरूरत नहीं है, देखते ही दिमाग ओपन हो जाना चाहिए। सीधा आरसीएम, आरसीएम रिकवरी एजेंट बोले तो आरसीएम, बात खत्म। <clears throat> इसी तरीके से जब शब्द दिखे और चैप्टर दिमाग में ओपन हो जाए तो समझ लो तुम्हारी तैयारी बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया तैयारी करके तुम आए हो। तो साहब NBFC, any banking company, financial institution और नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी को अगर देगा तो वो कंपनी आरसीएम में टैक्स पे करेगी। तो क्या, अच्छा सवाल की रिक्वायरमेंट क्या है वो नीचे देख लेंगे, लेकिन ये तो समझ में आ गया अपन को, क्योंकि अपन एडवांस चलते हैं दोस्त, कि इसमें आरसीएम में टैक्स पे होगा और मुझे नहीं देना। वे, ये कौन है साहब हमारे पास क्वेश्चन के अंदर? रजिस्टर्ड पर्सन जयेश, तो जयेश को नहीं देना, एनबीएफसी खुद देकर चलेगा। वेरी वेरी गुड। और ये देखो साहब अगले का भी जवाब दे दिया यहाँ पर वेद प्रकाश ने। वेरी वेरी गुड प्रकाश जी, बहुत बढ़िया। हाँ जी साहब, <coughs> sorry, actionable claim received from normal business debtors. भैया मेरा गला दर्द हो गया था बता बता के। गुड्स की डेफिनेशन बताई थी मैंने, गुड्स की डेफिनेशन में मैंने आपको बताया था कि गुड्स इंक्लूड्स एक्शनेबल क्लेम। क्या बोला था मैंने? Goods includes actionable claim, but schedule three के अंदर, शेड्यूल थ्री के अंदर जब एक्शनेबल क्लेम्स की बात करी थी तो वहां पर बोल दिया था कि actionable claims other than lottery, betting, gambling. क्या बोला था? Actionable claim other than lottery, betting, gambling बाहर कर दिए गए हैं। यानी टेक्निकली कहा जाए तो एक्शनेबल क्लेम के नाम पर तीन चीजें, लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग ही जीएसटी में कवर्ड है। और यहां पर ये क्योंकि नॉर्मल बिजनेस डेटर है, कोई लॉटरी, बैटिंग, गैम्बलिंग नहीं हो रही, तो ये सब शेड्यूल थ्री से बाहर चला जाएगा। अगला आ रहा है amount received from ABC limited for performance of classical dance in one programme. दोस्त मैंने बताया था कंसिडरेशन डेढ़ लाख रुपए तक होना चाहिए तभी आपको एग्जम्पशन मिल पाएगी। डेढ़ लाख तक का कंसिडरेशन है तभी आपको। Sir but recovery agent for banking and non banking only.
मतलब मैं समझा नहीं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। <clears throat> बैंकिंग कंपनी, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और non banking, non banking financial company NBFC लिखा हुआ तो है दोस्त, देखो ना आप, बिल्कुल, but it is more than the limit. तो यहाँ पर ये टैक्सेबल हो जाएगा और यहाँ पर ये फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगा, ध्यान रखना, यहाँ पर ये फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगा, यानी मैं ये कह सकता हूँ कि ये वो अमाउंट है जिसके ऊपर जयेश को टैक्स पे करना पड़ेगा। अगला आ रहा है आपके पास में business assets given to a friend free of cost, business assets given to a friend free of cost. ठीक है साहब, ओल्ड कंप्यूटर थे और market value of all the computers was 51,000 rupees, no input tax credit has been availed. अब यार देखो, बोलने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए, जब भी दिखाई दे बिजनेस एसेट्स को अगर फ्री ऑफ कॉस्ट किसी को भी दिया है, तुम्हारे दिमाग में याद आ, याद आ जाना चाहिए शेड्यूल नंबर 1, मेमोरी टेक्निक याद करवाई थी सर ने, पी आर ए आई पराई, पी आर ए आई पराई, permanent transfer of business asset, related person, agent और import of services. Para wise याद करवाया था, para A, para B, para C, para D. तो शेड्यूल 1 का जो पैरा ए है, permanent transfer of business asset, उसके अंदर ये आएगा। लेकिन कब आएगा? जब आपने आईटीसी अवेल करा हो। जब आपने आईटीसी ही अवेल नहीं करा तो क्या ये सप्लाई बनेगा? द आंसर इज नो, क्योंकि सप्लाई बनाने के लिए पहली ही कंडीशन थी इफ आईटीसी इज अवेल्ड, मैंने अपनी बुक में ब्रैकेट डाल के लिख रखा था। तो क्या ये सप्लाई बनेगा साहब? ये यहाँ सप्लाई नहीं बनेगा, ये यहाँ सप्लाई नहीं बनेगा, not supply because ITC not, very very good. अगला क्या आ रहा है साहब आपके पास में? परी sir, yes sir I remember this technique, P R A I, P परी नहीं, परी नहीं, परी नहीं, पी आर ए आई, पराई, पराई चीज पर ध्यान नहीं देते, यहां पर पराई चीज को सप्लाई बना दिया। चार चीजें, परी नहीं पराई। Consideration received for 1 month rent from a registered individual person for renting of residential dwelling for use as residence. अब फिर से मुझे बताना कि क्या ये मैंने डिस्कस नहीं करा था? एक दिन पहले मैंने क्वेश्चन करवाया, उस क्वेश्चन में इस एडजस्टमेंट को डाला, ये अमेंडमेंट से था और पूरा का पूरा सॉल्व करवाया। एग्जाम से एक दिन पहले अगर मैं तुमको एक एडजस्टमेंट पूरा का पूरा करवा रहा हूं और वो एडजस्टमेंट अगर तुम एग्जाम के अंदर सही करके आ जाओ, एक टीचर को और क्या चाहिए दोस्त। ये आरसीएम में जा चुका है अब, ये अब आरसीएम में जा चुका है। पहले ये एग्जेम्प्ट हुआ करता था, लेकिन ये किसको दिया है? ये रजिस्टर्ड पर्सन को दिया है। इधर देखो, ये किसको दिया है? रजिस्टर्ड इंडिविजुअल लिखा हुआ है यहाँ पर, रजिस्टर्ड इंडिविजुअल पर्सन। तो अगर ये रजिस्टर्ड इंडिविजुअल पर्सन को दिया गया है तो अब ये टैक्स भी होगा और आरसीएम में टैक्स होगा, सामने वाला टैक्स पे करके चलेगा। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। उसके बाद अगला क्या आ रहा है? I done this point RCM basis, very very good. Paid to unregistered GTA for various consignments of transportation of goods by road. फिर से अमेंडमेंट, ये अमेंडमेंट भी मैंने करवा दिया था, ये अमेंडमेंट भी मैंने एक दिन पहले रिवाइज करवा दिया था मेरे दोस्त। अब और क्या जान लोगे बच्चे की, <clears throat> बताओ साहब। सब कुछ एक दिन मेन मेन अमेंडमेंट जो मैंने एक दिन पहले आपको कवर करवाए थे और मैंने बोला था ये अच्छे से देख लेना, उन सब में से ये आ गया। Sir I have doubt if recipient is not registered person then.
अगर रेसिपिएंट रजिस्टर्ड नहीं है तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा वेद प्रकाश जी, क्योंकि एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन बारह बटा दो हज़ार सत्रह में जो अमेंडमेंट करी थी उसमें यही तो लिखा था, services of renting of residential dwelling for use as residence, ये तो पहले ही था। उसके बाद आगे क्या लिख दिया, except when provided to a registered person. Except मतलब कि एक्सेप्शन डाल दिया, अपवाद, कि भाई साहब नहीं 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 लगेगा जब ये रजिस्टर्ड पर्सन को दी गई हो। तो अगर रजिस्टर्ड पर्सन को दे रहे हो तो टैक्सेबल है। कैसे टैक्सेबल है? रजिस्टर्ड पर्सन आरसीएम में टैक्स पे करके चलेगा। लेकिन अगर रजिस्टर्ड पर्सन को नहीं दे रहे हो, अनरजिस्टर्ड पर्सन को दे रहे हो, वहां पर एग्जम्पशन प्रिवेल कर जाएगी। वेद प्रकाश जी आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने ये PDF डाउनलोड कर लिया है, <coughs> कौन सा PDF? SUGGESTED ANSWERS वाला PDF, नीचे लिंक दे रखा है, इस लिंक को ओपन करो और एक बार जाकर देखो, पूरी टेबल बनाई है सारे परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन की, कि रजिस्ट-, रेजिडेंशियल है, रेजिडेंस के लिए दे रहा है, रजिस्टर्ड को दे रहा है, रेजिडेंशियल है, रेजिडेंस के लिए दे रहा है, अनरजिस्टर्ड को दे रहा है, रेजिडेंशियल है, कमर्शियल के लिए यूज होगा, रजिस्टर्ड को दे रहा है, रेजिडेंशियल है, कमर्शियल के लिए यूज हो रहा है, अनरजिस्टर्ड को दे रहा है, कमर्शियल है, कमर्शियल की तरह यूज हो रहा है, रजिस्टर्ड को, कमर्शियल है, कमर्शियल की तरह यूज हो रहा है, अनरजिस्टर्ड को। सारे के सारे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बना के पूरी टेबल बनाकर दे दी थी मैंने अमेंडमेंट आने के बाद कि साहब छूटे ना कुछ, छूटे ना। अब बताओ और क्या चाहिए। तो जब मैं पूरा का पूरा इस अमेंडमेंट को कवर करा चुका हूं परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन वाइज, मतलब कि ये सारे केसेस बनेंगे, इसके ऊपर कोई केस ही नहीं बनेगा, सारे केस बना के दे दिए मैंने, तो वो आप देख सकते हो, बुक में भी डाल रखा है, अमेंडमेंट बुकलेट में भी डाल रखा है, अमेंडमेंट बुकलेट में भी डाल रखा है, अमेंडमेंट बुकलेट भी फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, कहां पर? आपके पास Telegram ग्रुप में, तो वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। हाँ जी सर, ठीक है। ये आ गया साहब सिक्स ए के SUGGESTED ANSWERS, एक बार देख लेते हैं। जैसा कि मैंने बोला, सबसे पहले क्या करना है, रजिस्टर्ड पर्सन कौन है, प्लेस ऑफ बिजनेस कहाँ है और टैक्स पीरियड कौन सा चल रहा है। और क्वेश्चन में मेरे से क्या पूछ रहा है, अरे क्वेश्चन तो रीड कर लेते भाई साहब, हम तो पहले ही आ गए यहाँ पर, पहले क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है साहब, <clears throat> कैमरा कहाँ चला गया साहब, एक सेकंड का लेंगे ब्रेक अगर आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है, और चेक करेंगे क्या कैमरे में कोई प्रॉब्लम है। नहीं साहब, कैमरे में कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम वापस से आ गए, कमाल है साहब, अपने आप ठीक हो गया, चलो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आगे चलें, हाँ जी सर आगे चलते हैं। आगे बोल रहा है हमेशा की तरह, all the amount stated above in both the tables are exclusive of GST wherever applicable, यानी कि वही चीज अमाउंट जो ऊपर दे रखे हैं उसमें जीएसटी इंक्लूडेड नहीं है। अगला क्या बोल रहा है, aggregate turnover mister Jayesh in the previous financial year is 42 lakh rupees, यानी पिछले साल रजिस्टर्ड था। You are required to compute <coughs> the most important thing, the most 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 important thing, बात को ध्यान से सुनिएगा।
Done correct, very good very good. GTA का मैंने बता दिया था, अमेंडमेंट था एक दिन पहले। ये देखो साहब, जीटीए का मैंने बता दिया था, अमेंडमेंट था और अमेंडमेंट के अंदर क्लियर कट बोल दिया था उसने कि ये वाली चीज जो है साढ़े सात सौ वाली और पंद्रह सौ वाली अब नहीं रहे, साढ़े सात सौ और पंद्रह सौ वाली बात अब नहीं रही। और प्लस अनरजिस्टर्ड जीटीए है, ये एज इट इज मैंने एक दिन पहले करवाया, एग्जाम से एक दिन पहले ये एडजस्टमेंट मैंने पूरा का पूरा क्वेश्चन के साथ करवाया, पूरा क्वेश्चन बनाकर मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया, खुद से क्वेश्चन ड्राफ्ट किया और फिर सॉल्व करवाया और उसके अंदर ये एडजस्टमेंट मैंने डाला था। तो <clears throat> पूरे पंद्रह एक सौ पर आपको आरसीएम में टैक्स पे करना है, तो यहाँ पर जयेश टैक्स पे करके चलेगा। अब क्या आ रहा है साहब, क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट। हमेशा बोला, एक दिन पहले भी बोला, एग्जाम से एक दिन पहले भी बहुत अच्छे से आप लोगों को समझाया, आता सब कुछ है, लिखकर भी सब कुछ आते हो, लेकिन नंबर नहीं मिलते। वो इसलिए नहीं मिलते क्योंकि आप क्वेश्चन की डिमांड ही नहीं समझ पाते। क्वेश्चन आपसे कुछ डिमांड कर रहा है और जो क्वेश्चन डिमांड कर रहा है माय डियर फ्रेंड्स, वही जब आप आंसर करके आओगे तभी तो मार्क्स मिलेंगे। एक चीज को समझो, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि भैया जी राम के पिता कौन है, और आप बता रहे हो राम के पिता की सारी की सारी कैरेक्टरिस्टिक्स। वो पूछ रहा है राम के पिता का प्रोफेशन। क्या पूछ रहा है क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राम के फादर कौन है, प्रोफेशन पूछ रहा है कि राम के फादर इंजीनियर है, राम के फादर डॉक्टर हैं। नहीं साहब, आप बता के आ रहे हो राम के फादर की कैरेक्टरिस्टिक्स, आप बता के आ रहे हो राम के फादर की क्वालिफिकेशंस, आप बता के आ रहे हो राम के फादर की वेल्थ, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब उसने पूछा क्या आपसे, सिर्फ इतना सा पूछा कि भाई मेरे को राम के फादर का प्रोफेशन बता दो। आप बता रहे हो क्वालिफिकेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स, वेल्थ, एसेट्स। पूछ क्या रहा है, बता क्या रहे हो। अच्छा बता रहे हो वो भी ठीक है क्योंकि आप प्रोविजन पता है आपको, बात यह है प्रोविजन पता है, आप प्रोविजन बता रहे हो, लेकिन उसने वो आपसे पूछा ही नहीं। तो इसलिए क्वेश्चन को पढ़ते वक्त कोई सा भी क्वेश्चन हो, कोई सा भी पेपर हो, whether it is your audit, company law, income tax law, GST law, या फिर आपका स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग, या आपका फाइनेंशियल रिपोर्टिंग जिसके अंदर आप अकाउंट्स बोलते हो, अकाउंट्स, एडवांस अकाउंट्स, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, determine the exact demand of the question. Question की डिमांड को बहुत अच्छे से समझो, साला ये पूछ क्या रहा है मेरे से। एक बार अगर मैंने समझ लिया ना कि मेरे से एग्जैक्टली क्या पूछ रहा है, बस वो एग्जैक्ट आंसर करके आ जाओ, पूरे मार्क्स आ जाएंगे। इधर उधर की बातें करोगे एग्जामिनर एक नंबर नहीं देगा। तो यहां पर मुझे मेरी क्या देखनी है, एग्जैक्ट डिमांड देखनी है। Exact demand, compute gross value of supplies on which GST to be paid by mister Jayesh.
On which GST to be paid by Mister Jayesh. Exact demand इतनी सी है कि मेरे को नेट वैल्यू नहीं ग्रॉस वैल्यू निकालनी है, सबसे पहले तो ये समझो। और ग्रॉस वैल्यू किसकी निकालनी है? सप्लाईज की, जिस पर टैक्स देना है जयेश को। किसको? जयेश को। जयेश को जिस वैल्यू पर टैक्स देना है वो टोटल वैल्यू बता दो। तो भाई साहब बहुत आसान कर दिया, कोई दिक्कत की बात थी क्या यहाँ पर? कोई दिक्कत की बात ही नहीं थी। हाँ, वो कंफ्यूज करने के लिए। Second adjustment, I don't understand why they give turnover of previous year, confuse करने के लिए वेद प्रकाश जी। और यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि फिर से साहब हम गायब हो गए, फिर से गायब हो गए साहब। क्या करें, ब्रेक लें फिर? एक काम करते हैं साहब, छोटा सा एक ब्रेक ले लें ताकि चेक करें साहब ये दिक्कत क्यों आ रही है, क्योंकि ये देखो साहब वापस आ गए। कमाल जादू हो रहा है क्या आज? फिर से चले गए। I think there is some issue, I don't know, but I believe that there is some issue, I have to check. एक सेकेंड दो साहब, इसको झंझट ख़त्म कर देते हैं, चेक कर ही लेते हैं क्या दिक्कत है, वरना वो बीच बीच में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अब आई होप प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ठीक है, हाँ सर ठीक है, चलो साहब चेक कर लें। हाँ जी सर चेक कर लेते हैं, क्या ये काम कर रहा है? हाँ जी साहब ये काम कर रहा है। आओ <coughs> sorry, commission received as a recovery agent, यहाँ पर देना नहीं है, सामने वाला आरसीएम देगा। क्या इसके ऊपर जयेश को टैक्स देना है? The answer is no. Actionable claim schedule three से बाहर है, क्या इस पर किसी को भी टैक्स देना है? The answer is no. GST wide, हाँ ठीक है बता दिया साहब। अगला क्या आ रहा है? अगला आ रहा है अमाउंट रिसीव्ड डांस परफॉर्मेंस, डेढ़ लाख से ऊपर है, टैक्स लगेगा और ये जयेश को ही देना पड़ेगा। बिजनेस एसेट्स सप्लाई ही नहीं बनेगा, किसी को भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। Providing renting, renting of residential dwelling, GST लगेगा, लेकिन सामने वाला, लेकिन सामने वाला यानी कि जो रेसिपिएंट है, रजिस्टर्ड रेसिपिएंट, वो पे करके चलेगा। कौन पे करके चलेगा? रेसिपिएंट पे करके चलेगा। तो क्योंकि रेसिपिएंट पे करके चलेगा तो इसलिए साहब क्या कर देंगे हम यहाँ पर इसको वैल्यू में इंक्लूड नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जयेश को पे करने की जरूरत नहीं है। Services of transportation of goods, इस पर आरसीएम में जयेश को पे करना पड़ेगा, तो इसलिए इसको यहाँ पर हम इंक्लूड करेंगे। तो टोटल वैल्यू जो आपके पास में आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी साहब? टोटल वैल्यू आपके पास में आ जाएगी one eighty nine six hundred. Total value कितनी आ जाएगी? One eighty nine six hundred. अच्छा, सभी जने मुझे फटाफट से मैसेज करके बताएंगे, वेद प्रकाश जी मैसेज करके बताओ कि।